आप सभी को मेरा प्रणाम। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। मित्रों, Herbal Remedies Nature's Treasure में आपका स्वागत है। एक और एक्सप्लोरेशन के समय पाए गए asteraceae कुल के एक अच्छे हर्बेसियस प्लांट की चर्चा करेंगे, Pseudognaphalium_affine. Pseudognaphalium_affine respiratory system के डिसऑर्डर्स के लिए बहुत अच्छा कार्य करने वाला प्लांट है। मित्रों, इनके पीले फूल और कोमल पत्र का infusion आपको पीना चाहिए। कई प्रकार के asthma से संबंधित प्रॉब्लम्स को ठीक करने का कार्य करता है। इसका infusion बनाने के लिए आप 10 ग्राम इसके फूल और इसके पत्र आप, कोमल पत्र आप ले लीजिए। आसानी से 200 मिलीलीटर तेज़ गर्म पानी में उसको डाल दीजिए और ढक के रख दीजिए। ठंडा होने के बाद छान लीजिए और दिन में एक बार आपको ये पीना है। ये रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए लंग्स को मजबूती देने का कार्य करता है, लंग्स को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने का कार्य करता है। COPD लाइफस्टाइल डिसऑर्डर के अंदर आता है, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज़, जिसके अंदर हमारा जो एयर पाइप होता है उसके अंदर कंस्ट्रक्शन हो जाता है और हमें सांस लेने में प्रॉब्लम आती है। अवरुद्ध जो सांस लेने में आता है, ये हमारे एंजाइटी से जुड़ी हुई समस्या भी है। कई बार तनाव के कारण या मानसिक परेशानी अगर लंबे समय तक बनी रहे तो asthma जैसी समस्या हो जाती है, COPD की समस्या हो जाती है, हार्मोन इम्बैलेंस हो जाते हैं। तो इसको कंट्रोल करने के लिए हमें ऐसे मल्टीपर्पज़ प्लांट की आवश्यकता पड़ती है जो ना केवल फिज़िकल लेवल पे बल्कि हार्मोनल लेवल पे भी अपनी एक्टिविटी शो करे, हार्मोन्स को रेगुलेट करते हुए, तनाव को दूर करते हुए और मसल रिलैक्सेंट का कार्य करते हुए, लंग्स को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हुए COPD का आसान निदान करता है। antihistaminic एक्टिविटी इसके infusion की होती है, एलर्जिक रिएक्शंस को कम करने वाला होता है। बहुत अच्छा ये प्लांट है। मित्रों, इसके पत्र और इसके जो ट्विग आप देख रहे हैं, इसको आप paste बनाकर लगाइए। घाव को भरने के लिए विशेष सहायक होता है, घाव भरते नहीं हैं। और ये समस्या आपकी इम्यूनिटी के कंप्रोमाइज़ होने के कारण भी हो सकती है। अगर आप लंबे समय से एंटीबायोटिक्स का एग्जॉर्बिटेंट इस्तेमाल कर रहे हैं, इरेशनल इस्तेमाल कर रहे हैं, आपके लंग्स में टॉक्सिन्स के इकट्ठा होने के कारण, लंग्स की रिजुवनेशन ना होने के कारण आपकी बॉडी से वो ड्रग मेटाबोलाइट बाहर नहीं निकल पाते हैं, जिसके कारण वो ब्लड के अंदर टॉक्सिसिटी कॉज करते हैं। इसके कारण भी आपको autoimmune_disorders और बॉडी की जो इम्यूनिटी है सप्रेस हो जाती है। इस अवस्था में भी घाव हमारे भरते नहीं हैं और इसके बाद में बहुत हानिकारक कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं, बाद में बहुत हानिकारक इसके परिणाम होते हैं।
मित्रों, इस प्रकार की समस्या को दूर करने के लिए, घाव को भरने के लिए, इम्यूनिटी को बनाए रखने के लिए, autoimmune_disorders के लिए, लंग्स के रिजुवनेशन के लिए, स्किन की प्रॉब्लम्स के लिए बहुत अच्छा प्लांट है। आप इसको infusion बनाकर सेवन कीजिए। स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं, फंगल इन्फेक्शन है, माइक्रोबियल इन्फेक्शन है, या आपके हेयर्स के स्प्लिट एंड्स हैं, स्कैल्प के ऊपर फंगल ग्रोथ है, डेंड्रफ की समस्या है, इसके काढ़े से बालों को आप धो दीजिए, वो भी दूर हो जाती है, घाव आसानी से भर जाते हैं। एक्जिमा की समस्या, रेडनेस, स्किन के ऊपर रेड पैचेस बन जाते हैं, उसको भी ठीक करने का कार्य करता है। मित्रों, पित्त और वात, इन सब से जुड़ी हुई समस्याओं को आप देखेंगे कि कितने आसानी से दूर करता है, और अगर कफ की समस्या भी है तो वो भी ठीक हो जाती है। त्रिदोष नाशक है ये प्लांट, आप इसको अच्छे स्वास्थ्य के लिए उपयोग में ला सकते हैं। मित्रों, बदलते हुए मौसम में बुखार की समस्या, बार-बार होने वाला बुखार या पेट के कीड़े भी अगर हैं तो इसके पत्र का आप जूस पी लीजिए और आप देखेंगे कि पेट के कीड़े निकल जाते हैं और एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटीज़ की होती है, बुखार भी ठीक हो जाता है। ये जो इसकी रूट्स आप निकलते हैं उससे आप गमले में लगा सकते हैं। सुंदर फूल पीले आप देख रहे होंगे, बहुत अच्छा लगता है। तो आप इसको गमले में लगाकर संरक्षित कर सकते हैं, आवश्यकता अनुसार औषधीय गुणों के लिए उपयोग में ला सकते हैं। ब्लड प्यूरिफिकेशन का कार्य करता है, asthma की समस्या के लिए, COPD की समस्या के लिए, ब्लड के प्यूरिफिकेशन के लिए, लीवर के रिजुमिनेशन के लिए, जॉइंट्स पेन के लिए, एक्जिमा स्किन रिलेटेड डिसऑर्डर्स को ठीक करता है और autoimmune_disorders उनमें भी बहुत अच्छी इसकी उपयोगिता देखी गई है मित्रों। और हमने स्पेसिफिक प्लेलिस्ट डिफरेंट डिसऑर्डर्स के लिए दी हुई है, आप उसको भी और जानकारी के लिए रेफ़र कर सकते हैं, उसको देख सकते हैं। डिफरेंट डिफरेंट डिसऑर्डर्स के लिए स्पेसिफिक प्लेलिस्ट बनाई हुई है, वहाँ से भी आप और अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। मित्रों, पोस्ट कोविड कंडीशंस में भी अभी भी हम देखते हैं कि कुछ लोगों को कंजेशन बना हुआ है, सांस लेने में उनको दिक्कत आ रही है और उन लोगों का ऑक्सीजन लेवल पूरा नहीं है और ऐसा बताया जाता है कि आपके लंग्स में इन्फेक्शन है या फिर इन्फेक्शन के कारण कोरोना के समय आपके लंग्स डैमेज हो गए हैं। ऐसे भी अगर कोई पेशेंट है, भगवान ना करे ऐसी समस्या बनी हुई हो, लेकिन ऐसी अगर समस्या है तो आप इसका काढ़ा बनाना, काढ़ा बनाकर पीना स्टार्ट कर दीजिए। लंग्स से जमे हुए कफ को निकालने वाला होता है, एयरवेज को क्लियर करेगा, लंग्स को मजबूती देते हुए पोस्ट कोविड जो इफ़ेक्ट, बैड इफ़ेक्ट आपके लंग्स पे पड़ा है उसको ठीक करने का कार्य करता है। बहुत अच्छा ये प्लांट है। और अधिक जानकारी के लिए आप हमसे ईमेल के माध्यम से, फ़ोन के माध्यम से कम्युनिकेट कर सकते हैं। नित्य आने वाली जानकारी को आप अधिक से अधिक लोगों के साथ शेयर कीजिए ताकि आपके साथ साथ वो भी इस जानकारी से लाभान्वित हो सकें। नेचर का गिफ्ट है, इसको संजोना चाहिए, संरक्षित करना चाहिए। इन्हीं मंगल कामनाओं के साथ कल फिर मिलेंगे नए प्लांट के साथ, नई चर्चा के साथ। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।